विसम्हार रह्मार रहीम असलाम लेकुम जनाब आई होग क्या बिल्कुल ठीप होंगे हम इस वकत जो डिसकेशन करने जा रहे हैं डाइट इस अबाउट दा एफ यार वन कोर्स जो के नियर प्र मौझूद है जो मैं पढ़ाता हूं और मैं आपको इस सेशन के इंदर यह बत रहे हैं और इनको यह जो एक रोड मैप हम लोग डिफाइं करेंगे कि अगर आप यह पर ना चाहते हैं तो आपको किस किस तरीके से कोर्स पढ़ना चाहिए क्या क्या बाते होनी चाहिए कौन-कौन सा कॉंट मेटेरियल आप यूस करेंगे टेस्ट सेशन क्या होगा टीचिंग के प्रफेशन से जो मेरा तालुक है उसकी एक समरी है कि मैं राइट आफ्टर कंपलीशन अफ मैं आइस वक्त किया और ना सरफ टीचिंग प्रफेशन को जोईन किया बलके इसमें डिफरेंट प्रडॉक्स और डिफरेंट आइडिया को पर काम करना शुरू किया पर इसमेंपल नेर पियर के साथ हम लोगों ने इस वकत क्या और नेर पियर के पर कोड़ेंब करना शुरू किया जो आप देख सकते हैं कि असलेक एक अलम्द बहुत बड़ा प्लैफर्म पाकिसान के सबसे बड़ा प्लैफर्म है इं तरंस अफ नंबर अफ बोर्स बहुर् इसके लब आप देखेंगे सीयर नोट्स पॉपिलिकेशन जिनके पास्पेपर्स आप लोग आज इसके लावा बहुत सारी किताबें डिफरेंट सब्जेक्स याप लोग को सीयर नोट्स पॉपिलिकेशन की नजर आती हैं और इसके लब ऑनलाइं टेस्टिंग जो आपको मिल अच्छी से अच्छी एजुकेशन प्रवाइट करने कोशिश करें बारल इसके लाव यह पर और दूसरे प्लैट्टॉम्स को पर दिफरेंट की सर्विसस हैं और फरी बहुत सारे सेशन करवाता रहा हूं और स्टुडेंट्स का जो रिस्पॉंस वगरा है वो भी आपर लि में बselfy और इसके लावा बिजनिस लौ और टक्सेशन ठीक है यह त्मस्टी अपको करने पड़ते हैं आपको मैं सिझेस्स करता हूं कि आप यह तीन सब्जेक्ट शुरू किया करें इन तिनों सब्जेक्ट्स के लाइग पापर जिसे हम के वन भी कहते हैं यह एक समझ तो प्यार्टी फोर आपको अंदाजा है कि उसमें बेसी कांटिंग थी और आपने बहुत सारी चीज़ा समझी थी और आपने जब उसे क्लियर कर लिया है तो अब आप सबसे पहले पेपर आप देख रहे होंगे और यह जो पेपर है यह उन्हीं कांसेट के ऊपर बेस कर रहा है जो कांसेट्स आपने पी और सी फोर के अंदर पड़े थे ठीक है जी तो आप यार्वान का जो पेपर है डाट इस प्रैमरी अबाउट फिनेंशल अकांटिंग और ठीक है जी प्रैंशल अकांटिंग भी पढ़ेंगे आप और इसमें रिपोर्टिंग के कॉंसेट्स को भी समझेंगे का है एंड इस इस दा फॉस्ट फेपर जो कि आप कैफ में अकॉंटिंग के वाले से पढ़ जाओंगे जब आप यह यह पेपर कर लेंगे तो आपके पा accounting के पेपर जो आपने पढ़ने है और यह चीज़ तो मैं बारहा क्या चुका हूँ के financial accounting की जो stream है the faculty of financial accounting faculty से मराद है शौबा financial accounting का जो शौबा है यह सबसे ज़्यादा prime focused है जब हम chartered accountancy की बात करते हैं far1 एक base develop करते हैं आप लोगों की accounting के अगले तीन papers की और इस subject में हमेशा ही कहते हूं कि इसमें तुका नहीं लगाना इसमें डिंडी नहीं और इसमें नलाइकी नहीं दिखानी क्योंकि अगर आप यह करेंगे तो आपको नुकसान होगा बलके यह पिपर भी आपका खराब होगा अगले तीन पेपर भी आपके खराब होगे तो एक overall schema जो है overall diagram जो है वह chartered accountancy की उसके अंदर आप यह समझ लीजिए कि जो main focused areas education के अवाले से आपकी एजुकेशन के वाले से वह हैं जी एक है MFA आता है ठीक है जी फिर BFD आता है और फिर उसके बाद MSA 2 आता है same goes with financial accounting और मैं इसे कह सकता हूं कि इसमें जनाब आपके पास कहके चीज़े आती है introduction to accounting आता है जी FAR 1 आता है FAR 2 आता है और इसके बाद CFAP 1 आता है और MSA 1 आता है ठीक है जी तो आप यह समझिए कि यह दो में एरिया जिन में से जो accounting की जो field है उसका पहला paper है और यह base बनेगा आपकी अगले papers के लिए IKEA अगर इस syllabus grid को explain करता है आप देखें तो इसके तीन में एरिया प्रिपरेशन और अगरे अगरे बातों को डिसक्स करते हैं वह यहां पर साबल है इस syllabus grid को देखकर मुझे को बहुत ज़्यादा खुशी इसलिए नहीं होती है कि इस syllabus grid को देखकर हम यह अंदादा नहीं लगा सकते कों से areas important है कों से areas less important है जैसे आपको याद होगा कि हम लोग QM के अंदर यह बात गिया करते थे कि यह कुछ ज़्यदा अच्छे तरीके से आपने करना है और कुछ अरिया जिनकी वेटेश काम है चले इनको एक secondary importance दी जा सकती है ऐसा आफ यार वन में कुछ नहीं है आप देखें कि आपने इसको तीन पार्ट में डिवाइट किया और तीनों पार्ट जाएं वह अप्रॉक्सिमेटली 30 30 के आसपास है तो भाई फिर तो यह क्या grid हुआ फिर तो यह कोई grid नहीं है ना फिर तो आईके आपने बस यह काया कि यह अज़िया जाली में पूछाँगा अगर हम चैप्टर वाइज हर ग्रीट की बात करें तो ग्रीड एज़ो है ग्रीड एक अंदर चैप्टर 2 5 6 8 और 11 है और ग्रीड बीड चैप्टर 7 9 10 है और ग्रीजी चैप्टर 1 3 & 4 तो दिखने में लग रहा है तो ग्रीड एज चै लेकिन अगर हम content की भी बात करें तो जो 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 ग्रेट से हैं इन में से grid A और आपका जो grid B है यह आप समझ लेजिए कि यह तकरीबन एक जितने हैं लेकिन grid C जो है यह बड़ा grid है इसमें दिखने में तीन chapters है लेकिन इसमें अगर हम standards की बात करें तो जादा जाए और यह बताना जारा हूं कि आपको यह grid जो है यह बहुत जादा उस तरह से important areas की identification में help नहीं करता कि यह areas important है इनको कर लिया जाए यह अगर ना भी किया जाए तो ठीक है एक और बहुत बड़ी problem है वह यह कि यह total यह बताता हूं बड़ी important बात है जो आपने यहां से समझ नहीं है वह यह अगर आपके सामने पास पेपर अनैलिस है autumn 2000 spring 2011 से onward autumn 2022 तक अब इसमें अगर आप देखें तो पुरान है जितना भी आपके पास टाइम पिरिड़िड है उसमें एक problem थी कि कुछ एरिया जो हैं कुछ topics ऐसे हैं जो के कहीं और जा चुके हैं for example यह आपको नीचे लगेगा नजर आएगा topics currently not in the syllabus of far one यानि के वो एरिया जो आप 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 आर वन के topics एरिया में नहीं हैं और कभी topics में पूछे जाते थे तो मैंने उनको नीचे शिफ्ट कर दिया ताके आपके आपकी 100 की गिंती भी पूरी हो जाए और आपको यह भी बता चल जाए कि एरिया आप किदर है जैसे for example branch accounting यह पहले हुआ करती थी अब किसी भी लेवल के ओपर यह topic नहीं है पांच पेपर में से किसी भी पेपर में branch accounting का concept नहीं है ब्रांच accounting खतन कर दी कि है क्योंकि एक obsolete concept हो चुका है similarly partnership जो है यह भी deleted है कुछ chapters रहे है वो PRC 4 में shift हो गए है जैसे cost of production है final accounts है यह PRC 4 में चले गए है कुछ जो पास्वेपर अनेलिस से वो शायद बहुत ज्यादा valuable ना हो लेकिन यह जो रीसेंट डो अटेम्ट सभी तक हो चुकी है आटम 2022 की इन दोनों अटेम्ट के पास्वेपर अनेलिस से आपको बड़ी मज़े की important बातें पता चलती है और वो क्या-क्या है यह मैं आपके साथ चेक करना लगाँ सबसे पहले अगर आप स्प्रिंग 22 की बात करें तो मैं आपका जो फोकस है वो इस तरफ कराना चाहता हूं आपका ध्यान इस तरफ मब्दूल कराना चाहता हूं कि हर चैप्टर में से question आ रहे हैं तीन नंबर छे नंबर 9 नंबर 18 नंबर 8 नंबर 4 नंब 10 नंबर एक नंबर और 15 ठीक है अच्छा प्रॉब्लम क्या है आई एस एट का topic नहीं आया आई एस एट का topic autumn spring 2022 के टांट में नहीं पूछा बचे बड़े खुछ थे मैंने कर यह कैसे हो सकता है तो जब मैंने एपी एस वाला जो question था यह जो आठ नंबर का सवाल था इसमें देखा तो मुझे पता चला कि आई एस एट भी इसमें पूछा है not EPS that is actually statement of changes in equity नौ नौ नंबर का सवाल के अंदर आई एस एट का भी एक concept उनने पूछ लिया था कहने का मतलब यह कि spring बाइस के अंदर hundred percent chapters में से paper आया था को के autumn 22 की बात करते हैं यह जो बिल्कुल recent attempt गुजरी है वीस नंबर आठ नंबर साथ नंबर तीन नंबर आठ एक दो पन्रह पन्रह साथ और चाहत आई एस 40 का सवाल नहीं आया था लेकिन अगर आप गौर से देखें इस paper को तो यह जो बीस नंबर का IAS 16 का question था इसमें कु मुझे पता है कि आप लोगों को जो चीज मैं देना चाहता हूं जो इस लाइड का take away है वो यह है कि 100% chapters आके cover किये जाते हैं और अब जो recent papers आना शुरू हैं वो आपके सारे के सारे chapters में से पूछा जाता है इसका मतलब यह है कि selective study अगर आप करेंगे तो आपके failure के chances बहुत ज्यादा increase हो जाएंगे ठीक है जी तो यह एक बड़ी important बात है जिस बात को समझना जरूरी है कि जनाब अब examiner जो है वो जि जो नई स्कीम आई है आपके education scheme 2021 उसके हमाले से उसके अंदर जैना वह हम लोग कुछ और बातें देख लेते हैं यह तो पिछला screen shot है जो हम लोगो ने discuss किया था कि जनाब हर chapter से सवाल आ रहे हैं हर chapter से सवाल आ रहे हैं बल्के अगर आप यह देखें तो यह तीन areas ऐसे हैं जो जिनको आई के अपने book में इन तीन standards को मिला के chapter बनाया है chapter 3 तो अगर आप सिर्फ इसकी बात करें तो आट और चार बारा और शेटारा नंबर का पिछले session में और दस नंबर का इसमें और इसमें से भी अगर हम लोग 6 नंबर इसमें आड करें तो 16 नंबर तो यह तो यह पास हो सके हैं देंगे आई के अपने एक बड़ा important stat share किया और वो जरा गौर से सुनियेगा मैं मैं समझता हूं कि उसकी interpretation बहुत घलत है लोगों को जब वो चीज बात समझ आई तो उन्होंने ठीक से understanding किया आई के अपने यह कहा कि जो लोग पास हुए जो लोग पास होते ह हैं किसी भी पेपर में उसका 2% लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने more than one more than one question छोड़ा होता है more than one question छोड़ा होता है और फिर भी वो पास हो जाते हैं more than one question left but still they are passed ठीक है यह यह नहीं के जो सो बचे पास हुएं उन सो के सो बच्चों का question paper देखा गया है उन मेंसे सिर्फ दो लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक सवाल छोड़ कर भी पास कर लिया इसका मतलब यह है कि on average बलके उने very very good performance side students are not able to secure good marks और वो जैसे ही कोई भी एक सवाल छोड़ देते हैं वो उनके fail होने हैं कि chances बहुत जड़ा बढ़ जाते हैं ठीक है और वह इतने ज्यादा increase हो जाते हैं कि वह बहुत ही थोड़ी सी तदाद रह जाती हैं बच्चों की जो फिर भी पास होते हैं एक सवाल छोड़ने के बाद अच्छा यह चीज़ समझ लिए आपने कोई भी area कोई भी topic कोई भ और बाते हैं जो इन दो attempts के analysis से आपको पता चलेंगी एक चीज़ यह देख लीज़ेगा अगर मैं इसका पास्पर अनालेसिस का जो पिछली दो attempts गुजरी हैं उनका grid wise analysis करूं तो फॉर इसेंपल grid जो है सुप्रिंग 2022 में इसमें से 37 नंबर का वेपर आया और autumn 2022 में इसमें से 36 नंबर का वेपर आया टोटल साड़ेश शक्तिस की average बनती है और अगर आप बात करें तो आई-कैप ने जो इस एरिया की average disclaim किया है वो है 35-45 ठीक है इस एरिया में से 35-45 मार्क के questions आएंगे जो एरिया भी था आपका जिसमें तीन chapters थे उसकी average रही है जना 25 और आई-कैप ने communicate की थी 20-30 बिलकुल exact बिलकुल center में average call कर रही है और जो grid C है उसमें रहे हैं आई-कैप पूछता है पिछली दो अटेंट में 38.5 और communicate किया हुआ था कि 30-40 यहीं कि अगर हम बात करें तो grid A में वो lower side पे रहता है lower limit क्या है 35 है 36 के सवाल पूछें grid C में वो upper side पे रहता है आप देखें अपर क्या जी 40 तो उसने 38.5 के marks पूछें और जो grid B है उसमें mid में रहता है और अभी तक तो इसका यही trend नजर आ रहा है ठीक है इसके कहने का मतलब यह है कि examiner सारे areas को touch करता है और proper आप से वो सारी बातें पूछने की कोशिश करता है कुछ और बातें देख लीजिए का जी यह बड़ी important है paper point of view से आपके total 9 questions होते हैं नहीं spring में भी 9 questions आये autumn में भी 9 questions आये अच्छा इन 9 questions की भी एक और division होती है पहले होता है section A आपका जो question paper है आप अगर उसका कोई भी question paper recent time का download करके देख लें तो आपको नदर आएगा कि उसमें sections sections A और sections B section A जो है वो छोटे सवालों पर मुझतमिल होता है उसमें 6 सवाल होते हैं जिनके total 50 marks होते हैं इन में से एक सवाल ऐसा भी होता है जो mcqs वाला question होता है जिसमें 8 9 mcqs इस तरह से होते हैं फिर जो section B है इसमें तीन questions होते हैं और वो तीनों मिलागे 50 marks के होते हैं यानि कि section A और B दोनों 50 50 number के होते हैं आपके पास कोई option नहीं होती कि CA के question papers में कभी आपके पास option नहीं होती कि पांच सवाल हैं साथ सवाल हैं उसमें से 5 करने ऐसा नहीं होता आपने सारे के सारे सवाल करने होते हैं और यह चीज़ समझ लीजेगा कि आपने total 50 number असल करने यह नहीं है कि दोनों sections में अलग-अलग pass होना है ऐसा नहीं है बच् अगर हम बात करें के mcqs कितने है तो नॉर्मली जो आपका question number six होता है section a का आखरी question वह mcqs का question होता है पिछली time में सप्रिंग बाइस में आठ नहीं से क्यूज आये थे autumn 22 में नों से क्यूज आये थे नॉर्मली यह एक यह दो number के mcqs होते हैं ज्यादा तर एक number के होते ह हैं कुछ जिन में calculation जैदा होती है वह दो नंबर के होता है यह बढ़ा important stat है कि क्या कोई chapter miss हुआ paper से जनाब autumn 22 और सुप्रिंग बाइस इन दोनों में कभी कोई chapter examiner में miss नहीं किया examiner सारे chapters में से सवाल पूछता है theory कि कितने mcqs आये यह अग्ला stat है जो मैंने यहां पर नहीं नहीं थे आठ नंबर के mcqs थे वो छे भी हो सकते हैं साथ भी हो सकते हैं तो आपको पता है कि एक नंबर के mcqs थे theory के और long question भी एक theory का आता है ठीक है जी तो यह नहीं कि examiner जो हो theoretical aspects को भी cover करता है यह चीज आपने जहीं में रखनी है अच्छा आगे बड़ा होई है थोड़े दनों पहले उसका तो भी result नहीं है ना उसका result नमबर में आएगा लेकिन जो attempt हुई उसमें 8536 लोगों ने appear किया जिसमें से सरफ 1993 लोग pass कर सके which is alarming alarmingly at lower side यहीं कि 23% लोग ही सरफ उसमें pass कर सके इस paper को और यह paper अपनी नौयत का एक मुश्किल पेपर था जिसकी reason कुछ और भी है यहीं कि उसकत बच्छों को introduction to accounting की exemption मिल चुकी थी और और बहुत सारी उसकी ground realities थी जिसमें जाने की जोती है सो long story short यह paper एक challenging paper भी होता है और सबसे बड़ी reason जो इस paper में failure की है वो यहीं है कि बच्छे पूरा paper थियार करके नहीं जाते पूरा paper उदर बैटके कर नहीं पाते time manage नहीं होता हाथ दर दोनों शुरू हो जाते हैं सारे सवाल नहीं complete कर पाते तो यह जो कुछ ऐसी बाते हैं जिनको जेन में रखना होगा paper को कैसे पास करना चाहिए क्या क्या टिप्स हैं क्या टेक्निक्स हैं definitely हम भी साथ-साथ में देखते रहेंगे अब भी हम यह बात करते हैं कि यह जो हमारा course है जो मेरा course मुझूद है इसमें क्या क्या चीज़ें शामल है देखें हम लोगों ने अक्तूबर से 9 अक्तूबर तक इसमें property plant and equipment के यह 3 modules आपने complete करना है property plant and equipment is 16 के अंदर 6-7 modules बने वहे हैं उसमें से पहले 3 modules आपने इस week में cover करना है और अगर आप यह target को complete करना चाहें एक हफते के अंदर तो it will take approximately maximum 1.5 to 2 hours कि एक दिन का आपका काम उसमें complete हो जाता है फिर य week हर week के target को capture करें और यह ऐसा नहीं है कि अगर आप एक week में पीछे रागे हैं तो फिर आप पीछे ही रह जाएंगे आप अगले week में थोड़ी सी मेनत ज्यादा करें और इसी target को meet करने की कोशिश करें क्योंकि इसी target की basis के ओपर आगे आपके live sessions भी है और इसी target की basis के ओपर यह हफते का rest भी बीच में दिया जाएगा कि आप इस week में आप अपनी अगर कुछीजें पुरानी रह गी हैं उसको cover कर लें कुछ revisions रह गी है तो इन revisions को cover कर लें तो मैं यह चाहता हूं कि अगर आप paper यह pass करना चाहते हैं तो एक routine बनाएं daily basis पे डेट से दो गंटे अप कुछ week के targets हैं वो थोड़े tight होंगे जैसे for example कुछ areas बढ़े हैं जैसे statement of cash flows का जो week है यह आपका बड़ा heavy बड़ा hectic गुजरेगा क्यूंकि इसमें आपने daily basis को पर 4-5 गंटे लगाने होंगे ठीक है तो मैं साथ-साथ में बताता होंगा कि भाई आप यह वाला week आ रहा है आपने इतनी मेनद करनी है यह वाला week का रहा है चलेंगे आपके फोड़ा easy है लेकिन अगर आप यह schedule को carry करके रखेंगे तो I am very sure के इंशाला आप लोगों का syllabus भी ना सरफ time पे complete हो जाएगा बलके आप लोग revision classes, test session, live sessions, ilme participation करेंगे last month हमेशा हमारा pass paper questions का होता है हम लोग pass paper questions करते हैं तो उससे भी आपकी coach coverage जो है यह पूरी हो जाएगी और जो आपकी preparation है उसमें मजीद अगर कोई खामी रही होगी तो वो भी cover हो जाएगी तो आपने सबसे पहले यह target रखना है जना आपके 22 January 2023 is the date जिस दिन आपका syllabus 100% complete होना चाही अच्छा syllabus coverage भी एक बड़ी मज आपके सवाल कराएं है उसके एक लिस्ट भी है तकरीब 55 यह 60 के करीब पास पेपर के questions है जो मैंने इसमें कराए में हैं examples और इस तरह की चीज़े इसके अलावा है इस course के अंदर जो भी तक uploaded है मेरी आप से requirement यह है कि let's suppose कि IAS 16 का एक area है उसके मैंने दो पास पेपर के questions करव होए है और वो रिख्यांट कराकर मैंने वीडियो जा करके अपने सिर और सिर्फ और सुर्फ वही दो पास पेपर के सवाल करने हैं और बाद में अपने अपने तैप्रकें कर यह चैप्त करें वो आपने नहीं करने, I do not require you, कि आप वो वाले past paper के सवाल भी अपनी first preparation में करें, जब आप अपनी first preparation कर रहे हैं तो आपने सिरफ वो सवाल करने हैं, जो मैंने आपको करने हैं, और उसी तरती तरतीब में नहीं हैं, बस आपके वहाल इस त्रीके से ठीक पहुत का लिबगा बात है bund लिगी आर सिर्ञार और सब्सक्राइब और काम मार्ज को एक्जाम होगा तो यह तकरीबन पोने दो महीने बन जाते हैं इन पोने दो महीनों में आपने डेली बेसिस पे एक पास्पीपर का सवाल करता है जस्ट वन पास्पीपर क्वेस्टिन उसके लाव आप अपनी बागी एक्टिविटीज करते रहें और किसी भी सब्सक्राइब करें और चीज़ों को एक अठाना करें दूसी चीज़ सब्सक्राइब आपके टेस्ट सेशन तो अगर आप उस प्रिपरेशन मॉडल को फॉलो करते रहेंगे जो मैंने भी आपके साथ शेयर किया है तो आपको यह टेस्ट सेशन्स जो हैं आप इसमें भी अपीर हो सकते हैं यूविल बी अबल टो पीर इंडिस सेशन क्यूंकि यह टेस्ट इस तरह से रखे गए हैं और 14 अक्टूबर को जो टेस्ट है आपका यह टेस्ट नुमर बन यह उन टॉपिक्स का है जो इस से मताबिक आप कवर कर चुके होंगे ठीक है जी फॉर एक जैंपल यह आप 9 अक्टूबर कर चुके होंगे तो इसका 14 अक्टूबर को टेस्ट हो जाएगा फिर एक हफता चोड़के 23 इस ताइम मैनेजमेंट की प्रॉब्लम को ना समझने की प्रॉब्लम एक्ट्रा कैलकुलेशन प्रिजेंटेशन के इस यह सारे के सारे इस्ट आपके आइस्टा इस्टा इस्टा कवर अप होना शुरू हो जाएंगे इस दफाह मैं खासी एफट खुद भी कर रहा हूं जो म आपकी उस टेस्ट की प्रॉब्लम है या नहीं है इस वर्य इपाटन तो ऑंड़ेस्टेंट के थे होने से आपकी बहुत सारी चीज़ों की प्रेक्टिस होती है और यह ऑनलाइन डेस्टेंशन है उनलाइन स्काजिल है आपको सारी की सारी चीज़े वाट्सक ग्रॉप में कर दी जाएंगी कि आप जहां पे भी हैं आप वहीं से अपने घर से बैठके ही ओनलाइन टेस्ट दे सकते हैं अगें एक और शीज होती है जी जो बड़ी इंपॉर्टन है वो है जी वीक्ली लाइव सेशन कि हम लोग लाइव सेशन में बैठेंगे और हर हफ्ते यह हर हफ्ते वहीं है और हम्में एक दिन वेटनस डे को चार बजे से लेकर साहरे पान विद्ध दक हमारा लाइशन होगा इस लाइशन में मैं लाइव आउंगा आप लोगों के साथ बैठूँगा अप लोग भी अपने घरों से अपने अपने मोबाइल से अपने डिवाय से लाइब र इसारे लाइप सेशन्स यह तो सकता है कि बीच में इसको तूज तुस्टे को करें या फिर इसको पॉस्पों कर लेते हैं अगले लाइप सेशन के साथ इसको मिक्स कर लेंगे लेकिन एक लाइप सेशन होगा जो आपकी और मेरे दर्मयान एक discussion है एक talk है एक meet up है एक social interaction है जिसमें हम आपस में मिलकर यह चीजें discuss कर रहे हैं जो issues है इनको discuss कर रहे हैं जो problems है आपके उनको discuss कर रहे हैं अगर फर्स करेंगे आपको किसी सवाल में दिक्कत आ रही है तो वह question में आप से ले लूँगा मैं उसको live session में नहीं कराऊंगा मैं उसको कराऊंगा तो एक फुल फ्लेज उसकी वीडियो बनाके पॉर्टल पर डाग दूँगा के ताके आपके बाद मैने वाले लोगों के लिए भी वो मदद जाए वो कारजर साबद हो जाए ओके तो live session का भी जिकर कर लिए हमने हर वेड पांच दूबर को चार बजे से लेकर साड़े पांच बजे तक होगा वाट्साइब ग्रूप जो हमारे बने वे नियर बेर के उसमें रिजिस्ट्रेट को live session की लिंक्स मिल जाएंगे और वो उसको कांटेक्ट करके live session attend कर सकता एक बड़ी इंपार्टन बात है जो बच्चे पूछते हैं कि सब्सक्राइब कौन सा यूज करें अकांटिंग के सब्जेक्ट में मैं समझता हूं कि study material या यह बुक्स बगरा होती है यह उतनी ज्यादा helpful नहीं होती है और यह बहुत ज्यादा motive होती है क्योंकि इनमें बहुत सारी examples उनके solutions और इस तरह की चीज़े होती ह इनके soft copies अगर आपको पास है तो that is enough असल में आपने पढ़ना है आपको लेक्चर में जो चीज़ बताई जाएगी आपको प्ताई जाएगा इसका यह formula है यह adjustment है यह calculation है तो उसके आपने खुद अपने notes बनाने है आपने short notes बनाने है जब तक वह चीज़ आपने हाथ से नह जाला कभी दिकत नहीं होगी तो कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा handwritten notes बनाएं कोई भी बुक लें आपकी मर्जी है मैं बुक में कोई specific नहीं हो जो questions मैंने कराए है my first requirement इसके आप में सुर्फ वह सवाल करने है ठीक है प्रॉब्लम ही होती है कि बहुत सारी books जो है वो different concepts different mindset के साथ बनी होती है तो प्रॉब्लम ही होती है कि बच्चे जब उस तरह की book use करते हैं तो वो confident उनमें confidence आने की बजाए वो मजीद confused हो जाते हैं कि यह तो हमने पढ़ा ही नहीं है यह तो हमारे teacher ने किराया ही नहीं और हलाए कि उसका exam के साथ को इतना ज्यादा direct relationship नहीं हो content और इस teacher के notes बगरा के आपर focus रहें इदर की किताबों में जहांते ही जूरत नहीं है you will be confused you will be misguided और जो के एक अच्छी बात नहीं हां icap के past paper की जो अकसर soft copies भी शेर हो रही होती है आप आपने पास रख सकते हैं आप printed icap के past paper की जो compilation है वो आप use कर सकते हैं तो इसमें different चीजें है book के अवाले से आपके पास जो भी book है that is enough that is fine पढ़ना आप में वो video lectures है जो मैंने आपको पढ़ाए है उसमें concept जो मैंने जिकर किये हैं वो आपने note करने हैं उनको लिखना है जो सवाल मैंने कराए है उनकी practice आपने करनी है ठीक है जी this was all about the study material to be used एक बड़ी इनको हम लोग आया फारस भी कहते हैं accounting standards आई कैप की जो offices है वहां से उनकी hard copy मिल जाती है hard bound copy copies मिल जाती है यहां student given 3-4,000 पर देकर purchase कर सकता है इस book के अंदर accounting के तमाम rules लिखे होते हैं क्वाम accounting standards का text लिखा होता है जिसमें बताया गया होता है कि यार इसकी treatment ऐसे करनी है यह ज्यादा एक descriptive document होता है जिसमें बहुत सारी English लिखी होती है और शायद calculation point of view से बहुत सी चीज़े लिखी होती है क्योंकि यह सिर्फ एक tone set करता है कि यार इसकी depreciation जो है वो इस pattern से भी हो सकते है इस pattern से भी हो सकते है इस pattern से भी हो सकते है उसका formula क्या है उसकी calculations क्या है शायद इसमें मौझूद हो शायद इसमें मौझूद ना हो तो यह जो accounting standards जिनको हम IFRS कहते हैं यह IFRS आप exam hall में अपने साथ लेकर जा सकते हैं and during your exam of FAR1 आप उनको open करके refer कर सकते हैं let's suppose कि आपको यह 16 की कोई चीज याद नहीं आ रही कोई definition याद नहीं आ रही कोई content याद नहीं आ रहा तो यह can open your standards और आप वहां से देखकर नकल कर सकते हैं वहां से देखकर वो चीजें लिख सकते हैं लेकिन यह जो open book है आपकी इसका आपको तभी फाइदा होगा जब आपने open book ले यह accounting standards लेकर इसके हर standard को thoroughly पड़ा है उसको underline किया है उसको not down किया है एक चीज़ याद रखेगा कि यह जो content standards होते हैं पर कोई writing allow नहीं है you cannot write anything आप उस पर लिख नहीं सकते pencil से pen से किसी भी चीज़ से अगर आपने लिखा हुआ है और examiner वो आपके standards during your exam check कर लेता तो आपसे standard ले लेगा आपके standard forfeit कर लेगा और exam के बाद आपको आपस करेगा तो आपके लिख नहीं होगी तो वह क्या तरीका कार है वह क्या mechanism है उसके अपर इंचाला हम दूरिंग अगर लेना चाहते हैं तो आप अभी लेकर रख सकते हैं लेकिन वह एक जैसे भी पिछली दो attempts जो हुई है अगर हम इनकी बात करें तो accounting standard was not of much of a use वह इतना ज्यादा useful नहीं थे और जो बच्चे आपको पता होगा कि कौन सी चीज कहां पर लिखी है आप समझें कि इतनी इतनी मोटे पांच वॉल्यूम्स है चलें आइक पांच में से कुछ चीजें शॉट करके उसको तीन वॉल्यूम्स में कर दिया है लेकिन यह है कि अगर आपने उसको पढ़ा ही नहीं तो आपको क्य आपकी एक्जाम में आपकी हाल कर सकें और हमने यह देखा है कि कोई ऐसे स्पेसिफिक क्वेशिन स्पेसिफिक में नहीं है जिन में हमें स्टेंडर की मदद से को स्पेसिफिक है अच्छा अब यहां पे थोड़ी सी कन्फूशन पैदा होगी है कि वोट आई बिलीव कि क्य अब प्रॉब्लम में जरुबरत नहीं है और आपको लिने नहीं चाहिए अगर उसका अब इस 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 स्टेट्मेंट में प्रॉब्लम है कि अगर कल को कोई क्वेस्टिन आ गया जो कि अकाव्ट निकाल निकाल के चलाएंगे और कहेंगे देखें कि जहांसे अगी तरह नही सब्सक्राइब करें तो आपके लिए वो चीज जो होगी ठीक है तो इस अगर आपको लगते हैं कि यह तो मैं को मैं इसमें शामिल करेंगे उसको हाइलाइट करने का तरीका कार यह सारी बाते हैं हम लोग सब्सक्राइब करेंगे जिससे के बच्चे को होगी अकांटिंग स्टेंडर्स या ओपन बुक इग्जाम को इस्तेमाल करने के लिए लेकिन अगर आप स्टेंडर्स लेना चाहते हैं अगर आप ले लेंगे तो फिर मैं आपको जरूर बताऊंगा कि इसको कैसे अंडल करना इसको कैसे पॉसस करना है और क्योंकि ज्यादा जो इंपॉर्टन चीज़ा को यह है कि जो अकांटिंग स्टेंडर्स के इलावा जो हमने ची करें और बहुत ज़्यादा सवाल अकांटिंग स्टेंडर्स से नहीं आता है ठीक है जिस वाल अलबाउट दा उपन बुक एक्जाम आई कोप कि आपकी सारी चीज़ने समझ आई होंगी इफ यह वैनी क्वेस्टिंग आपने कोर्श जोईन कर लिया होगा तो आप वाट्श